हेलो स्टूडेंट्स, आज के क्लास में हम S S C C G L mains twenty twenty two में आए हुए सारे जंबल्ड के क्वेश्चन, यानी चौबीस क्वेश्चन, चौबीस सेट आए थे जंबल्ड के, चार सेट थे, हर सेट में छह क्वेश्चन थे, चौबीस क्वेश्चंस आज जंबल्ड के सॉल्व करेंगे और बहुत ही सेकंड्स में, चुटकियों में और एक्यूरेसी के साथ हम सॉल्व करेंगे। क्लियर? बच्चों को इसका लेवल थोड़ा टफ लगा था, लेकिन बच्चे जिसने बुक पढ़ी, जिसने वीडियोस मेरी यूट्यूब पे देखी हुई थी, क्लासेस में मैंने बहुत प्रैक्टिस करवाई थी, उनके लिए बहुत आसान थे जंबल, क्योंकि कॉन्सेप्ट सारे वही थे। ठीक है, अभी देखते चलो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, ये जो है वो चौबीस जो क्वेश्चंस हैं उनमें से ये एक क्वेश्चन ऐसा था जो नए लेवल पे पूछा था, ऐसा पहले कभी भी SSC ने नहीं पूछा है। इसमें थोड़ा सा चेंज था, इसको देखो चेंज क्या था कि यहां पर एस वन और एस फोर यानी स्टार्टिंग सेंटेंस और एंडिंग सेंटेंस दोनों गिवन है। ठीक है, आपको क्या करना था, P, Q, R और S, ये चार सेंटेंस दिए हुए थे और इन चारों सेंटेंस में से दो सेंटेंस चूज करने थे जो एस टू और एस थ्री में फिट हो सके। Right right? अब देखो, सबसे पहले एस वन बोल रहा है the men and women took their places, यानी उन्होंने अपनी सीट ले ली थी आफ्टर the initial mingling, मतलब आपस में जो मिलना जुलना है, ठीक है, and immediately a surge of conversation filled the room, और तुरंत सर्ज मतलब अचानक से किसी चीज का बढ़ना, सर्ज ऑफ कन्वर्सेशन मतलब उनकी बातें जो है वो स्टार्ट हो गई। क्लियर? एस फोर में बोल रहा है one or two of the women, एक दो जो विमेन है, were actually bouncing up and down on the sofa cushions, मतलब कुछ जो एक दो लेडीज जिनकी वुमेन की बात हो रही है, वो बात करते टाइम क्या हो रही थी, ऊपर बाउंसिंग अप में होता है ना, कई बार हम जोश में इस तरह से बात कर रहे होते हैं, तो वो बोल रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ देखो फर्स्ट सेंटेंस को ध्यान में रखें। पहला सेंटेंस है कि मेन और वीमेन ने अपने प्लेसेस ले लिए थे इनिशियल मिंगलिंग के बाद में और कन्वर्सेशन स्टार्ट हो गया था। ठीक है, अब देखो क्यू में बोल रहा है at the beginning they mingle awkwardly clutching their drinks and walking here and there. Q में ये बोल रहा है कि शुरुआत में वो बहुत ही ऑकवर्डली मिंगल हुए, जबकि फर्स्ट सेंटेंस बोल रहा है कि वो मिंगलिंग हो चुकी थी और कन्वर्सेशन भी स्टार्ट हो गया था, यानी पी इस फर्स्ट के बाद में ये क्यू ऑप्शन नहीं आ सकता।
Got my point? ठीक है। आर देखो, several people made a last minute dash to bathroom before the conversation could start. यहां बोल रहा है कन्वर्सेशन स्टार्ट करने की बात कर रहा है, जबकि एस वन में ऑलरेडी दिया हुआ है कि कन्वर्सेशन जो है वो स्टार्ट हो चुका था। A surge of conversation filled the room, यानी ये भी इससे पहले का सेंटेंस है, तो आर भी यहां पर नहीं आएगा। क्लियर? अब देखो, the men's chairs were far enough away from the women's couches. P में यहाँ एस वन में ये बोला है कि उन्होंने अपनी सीट ले ली, टुक their places. अब वो प्लेसेस को समझाया है कि वो प्लेसेस क्या थे, मेंस का मेंस की चेयर और वीमेन के काउचेस। तो बिल्कुल ठीक है, स्टार्ट किससे हो जाएगा, एस से। ठीक है। पी में बोला है so the two parties had to lean forward their elbows on their knees, right. अब देखो ये बोल रहा है कि उनके जो चेयर और काउचेस थे वो दूर थे, फार इनफ थे, और उसकी वजह से क्या था, उनको झुकना पड़ रहा था, लीन फॉरवर्ड होना पड़ रहा था। सो, सो मैंने आपको ये पहले कॉन्सेप्ट्स में भी बताया है, अभी भी समझेंगे ये चीज। सो देयरफॉर दस, ठीक है, एट the end, ये कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जनरली सेंटेंस को कंक्लूड करते हैं, राइट right? यहाँ क्या बोल रहा है एस में कि वो दूर थे, इसकी वजह से उनको क्या होना पड़ रहा था, लीन फॉरवर्ड होना पड़ रहा था। क्लियर? तो ये एस किससे अटैच है, पी के साथ। क्लियर? तो एस एस टू कहाँ आ जाएगा, एस में, और एस थ्री कहाँ आएगा, पी में। और फिर पी में ये बोल रहा है कि वो लीन फॉरवर्ड थे और वो वुमेन क्या थी, कुछ बाउंसिंग अप एंड डाउन हो रही थी, कहाँ, सोफा कुशंस पे। क्लियर? तो स्टूडेंट्स अगर आप अपने माइंड को, अपने जो कॉन्सेप्ट्स आपने सीखे थे मुझसे यूट्यूब पे और बुक्स में, अगर आपने मेरी बुक पढ़ी है, इस बुक में मैंने बारह सौ चालीस सेट्स ऑफ जंबल्ड करवाए हैं, बारह सौ चालीस डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ, C G L, C H S L, C P O main, C P O main, C G L mains, ठीक है, सी डी एस, बैंक, हर तरह के वैरायटी के, सभी तरह की वैरायटी के क्वेश्चंस मैंने इस बुक में करवाए हैं, ठीक है, पूरे डिटेल सॉल्यूशन के साथ दिए। अगर आप कॉन्सेप्ट्स को एक बार समझ जाओगे, लिंक्स को समझ जाओगे, ठीक है, उसके बाद में चाहे कैसा भी जंबल आए आपको कभी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि लैंग्वेज में क्या होता है कि एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस से जुड़ने का एक हिंट होता है, जैसे सो का हिंट हमें मिल रहा है एस के बाद, राइट। वो हिंट्स जब आप पहचान जाते हो ना, फिर कैसा भी जंबल आए आप बहुत इजीली कर सकते हो। Got my point? ये कॉन्सेप्ट्स नहीं बदलते, हमें स्मार्ट होना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हमें स्मार्ट होना है।
ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है और जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको अप्लाई करना सीखना है, वो मैं सिखाऊंगी आपको। क्लियर? ये आप jumbled paragraph and sentences by Manisha Bansal ma'am, ये अगर वीडियोस आप सर्च करेंगे ये वीडियोस आ जाएंगी। इसमें मैंने पूरा how to how to solve jumbled बहुत इजी से बिल्कुल बेसिक से करवाया है, आप एक बार जरूर देखें, ठीक है। ये पहले की मेरी क्लासेस हैं, ये कॉन्सेप्चुअल क्लासेस हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। हाँ, ये क्लासेस हैं जिनमें C H S L, C G L mains और इनके भी मैंने बहुत सारे जंबल्ड सॉल्व करवाए हैं, ये भी आप देखें। कॉन्सेप्ट्स को आप समझ जाएंगे तो क्वेश्चन कैसा भी हो, जैसे मैथ्स में जब आप कॉन्सेप्ट समझ जाते हैं तो क्वेश्चन कितना भी डिफिकल्ट हो, कैसे कितना भी घुमा फिरा के आए आप कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही आपको जंबल के कॉन्सेप्ट्स को समझना है। जैसे आप कॉन्सेप्ट समझ जाओगे तो आप कैसा भी जंबल आए घबराओगे नहीं। जो बच्चे मेरे से ऐप पे पढ़ रहे थे, जो बच्चों ने मेरी क्लासेस देखी थी, वो बहुत खुश थे कि मैम बहुत, हमें तो कुछ लगा ही नहीं, जंबल बहुत इजी थे, जो चीजें आपने बताई वही चीजें आई थी, राइट। ठीक है, आगे चलो। यहाँ देखो स्मार्टनेस क्या होती है, इसको समझेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड, राइट। अब इसमें क्या है, चारों ही ऑप्शन ए से स्टार्ट हो रहे हैं, चारों ही ऑप्शन ए से स्टार्ट हो रहे हैं, तो हमें यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करना है कि कहां से पैराग्राफ स्टार्ट होना है, ठीक है। ए से स्टार्ट हो रहा है तो ए से ही स्टार्ट करना है, क्योंकि ऑप्शन ही चारों में ए है। ये स्मार्टनेस होती है, right. The sustainable development goals were adopted by all United Nations member states in two thousand fifteen to end poverty, reduce inequality and build more peaceful, prosperous societies by twenty thirty. Sentence बोल रहा है ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो क्या अडॉप्ट किया गया है यूनाइटेड नेशन मेंबर्स, कब दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में। क्या है उनका गोल कि पावर्टी को खत्म करना है, इनइक्वालिटी को रिड्यूस करना है और बहुत ही पीसफुल प्रॉस्पेरस सोसाइटी बनानी है। कब तक? दो हज़ार तीस, ट्वेंटी थर्टी तक। क्लियर? तो स्टार्ट किससे हो गया? ए से। अब देखो यहां सी में, सी को ध्यान से देखो, also known as the global goals, also known as the global goals. ये ऑल्सो किसके लिए आया है? ये ऑल्सो आया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, जो एक फुल फॉर्म है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है एसडीजीज, राइट। उसको बोल रहा है कि ऑल्सो नोन, ऑल्सो किसके लिए आता है? एडिशन के लिए। किस लिए यूज करते हैं? एडिशन। तो also known as global goals, कौन ग्लोबल गोल्स है? एसडीजीज, आगे लिख भी दिया।
क्लियर? तो यहां से क्या हिंट मिली हमें, ए के बाद में क्या आएगा, सी आएगा, और ए के बाद में सी ओनली वन ऑप्शन में है और वो ऑप्शन है सी। अब इसको पूरा भी देखो, और भी हिंट्स बताऊंगी मैं आपको, बहुत सारे लिंक्स, बहुत सारे हिंट्स बताऊंगी। एग्जाम में जब आपको एग्जाम में क्या होता है, जैसे मैंने दो चार हिंट्स बताई, वहां पर आपको उनमें से एक दो जरूर स्ट्राइक करती है। क्लियर? तो जितना पॉसिबल हो हमें हिंट्स ढूंढनी है, लिंक्स बनाने हैं, ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है, स्मार्ट बनना है हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ कम टाइम में। ऐसे नहीं, देखो वहां बच्चा क्या करता है, पूरा इसको हिंदी ट्रांसलेट करने बैठता है, फिर जचाता है, तो इतना टाइम नहीं है कि आप इनको सबको हिंदी ट्रांसलेट करो, फिर अरेंज करो, फिर इनको चेक करो। ऐसे तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाओगे। आपको स्मार्ट बनना है, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ आया also known as global goals, the S D Gs are a call to action to create a world where no one is left behind. ऐसा ऐसा वर्ल्ड जिसमें कोई भी पीछे नहीं रहे, क्योंकि वो क्या बोल रहा है, रिड्यूस इनइक्वालिटी, राइट। अब बोल रहा है the S D Gs cannot be achieved without the realization of children rights. S D Gs को अचीव नहीं किया जा सकता चिल्ड्रन राइट के बिना, राइट। अब चाइल्ड राइट, चाइल्ड राइट के बारे में आगे कहां बताया है, डी में। As world leaders work to deliver on the twenty thirty promise, children around the globe are standing up to secure their right. ये their right कौन सा राइट है, चाइल्ड राइट। तो यहां से क्या हिंट मिली आपको, बी के बाद में क्या आएगा, डी, बी के बाद में डी, ए के बाद में सी, एक ही ऑप्शन है हमारे पास और वो क्या है, सी। ये है स्मार्टनेस जिससे आपको एग्जाम में सेकंड्स में सॉल्व करना है। अरे बाबा इतना बड़ा पैसेज, ये देख के तो बच्चा ही घबरा जाता है कि मैम इतना बड़ा पैसेज कैसे करूं। स्मार्ट बन बच्चे, पहले के पांच चार पांच छह वर्ष पढ़ते ही समझ आ जाना चाहिए कि यहां से स्टार्ट होगा या नहीं होगा, ठीक है। यहां देखो, यहां पे हमें स्टार्टिंग सेंटेंस देखना है। तो जनरली क्या होता है, नाउन किसी भी सेंटेंस को स्टार्ट करता है, हम ये पढ़ते हैं, बट रटना नहीं है मेरे बच्चे। यहाँ पर नाउन है सी, रॉबर्ट बी सियाल्डिनी, सी से, लेकिन सी से स्टार्ट करने का एक भी ऑप्शन नहीं दिया, एक भी ऑप्शन नहीं है यहाँ, समझ रहे हो। ऑप्शन क्या है, ए या बी, या तो ए से स्टार्ट करो या बी से स्टार्ट करो। तो सी तो नाउन होगा लेकिन इससे स्टार्ट नहीं होगा। तो रटना नहीं है कभी भी कि हमेशा ऐसा ही होगा, कॉन्सेप्चुअली स्ट्रॉन्ग बनना है और स्मार्ट बनना है, राइट। अब देखो बी में बोला है अकॉर्डिंग टू हिम, हिम जो कि मैस्कुलिन जेंडर के लिए हम यूज करते हैं प्रोनाउन है, तो ये हिम कौन है, ये सी वाला है। तो प्रोनाउन का जो नेचुरल पैटर्न है वो किसके बाद आता है, नाउन के बाद, राइट। तो यहां से तो स्टार्ट नहीं हो सकता, बी से तो स्टार्ट नहीं कर सकते। अब हमारे पास ऑप्शन बचे ए।
ठीक है, ए में देखो, when faced with uncertainty, यहां तक अगर पढ़ेंगे तो लगे लग रहा है स्टार्ट हो भी सकता है, नहीं भी, लेकिन आगे पढ़ते हैं humans look out for the action of others. तो ह्यूमन जो नाउन है इसके बारे में बताना चाह रहा है कि ह्यूमंस देखते हैं दूसरों के एक्शन को और खुद को विक्टिम मानते हैं, टू हो जाते हैं of ineffective rational thinking during compelling and confusing situations. कहने का मतलब है कि इंसान की एक जनरल प्रवृत्ति होती है कि वो कोई भी सिचुएशन में जो सब कर रहे हैं उसको देख के वैसा ही बिहेव करता है, वैसा ही रिएक्ट करता है। ठीक है, तो यहां पर देखो स्टार्ट किससे होगा, ए से। ए से हमने स्टार्ट किया, ए से स्टार्ट करने के हमारे पास में तीन ऑप्शन है। अब यहां बोला है रॉबर्ट बी सियाल्डिनी, ये तो नाउन हो गया, यहां से स्टार्ट कर सकते थे, बट आगे क्या लिखा है, एक्सप्लेन this reaction. ये दिस कहां से आ गया, ये किसके लिए है दिस? ये ऊपर जो लिखा है ए, ए में जो लिखा है ना उसी के लिए यूज हुआ है this reaction. This, that, these, those क्या होते हैं स्टूडेंट्स? डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, जो इंडिकेट करते हैं कि कोई भी रिएक्शन को इशारा करते हैं कि क्या हुआ। ठीक है, उसमें दिस और दैट आते हैं सिंगुलर के लिए, दीज और दोज आते हैं प्लूरल के लिए, राइट। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन को जब हम नाउन के पहले यूज करने लगते हैं तो वो क्या बन जाते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स। ठीक है, तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। तो this reaction, what reaction, ये वाला जो ए में हुआ, तो इसको क्या आएगा, ए के बाद में क्या आ जाएगा, C. Robert B Cialdini explained this reaction with psychological phenomenon called pluralistic ignorance. इसको क्या नाम दिया है, प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस। यानी ए के बाद में क्या आएगा, सी, और ए के बाद में सी एक ही ऑप्शन में है और वो है ऑप्शन ए। ठीक है, सी में नाउन दे दिया रॉबर्ट बी सियाल्डिनी और बी में इसके लिए आ गया हिम, तो अकॉर्डिंग टू हिम, तो अब उसको बी में और अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो सी के बाद में क्या आ जाएगा, बी। अब बचा एक ही ऑप्शन हमारे पास और वो बचा डी, तो सीक्वेंस क्या बन गई, ए सी बी डी। ये है बच्चे स्मार्ट अप्रोच, समझ में आया? ठीक है, नेक्स्ट, ये भी देखते ही बच्चों का मन घबरा गया था, मैम मेरी शिफ्ट में तो इतने बड़े बड़े जंबल आए जो आज से पहले SSC ने कभी पूछे ही नहीं, मेरे को तो मेरे को समझ ही नहीं आया उनकी लैंग्वेज क्या थी, मैं तो उनको ट्रांसलेट ही नहीं कर पाया। अरे बच्चे ट्रांसलेट करना ही नहीं था। ठीक है, सिंपल देखो, कहां से स्टार्ट हो रहा है, डी या सी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो डी को पढ़ो the afternoon sun penetrated, ठीक है। ए को पढ़ो सी, सॉरी डी और सी, सी को पढ़ो the most important day, A को पढ़ो on the afternoon of that eventful day. बस इतना सा पढ़ना था, इसी से सारी हिंट मिल रही थी। कैसे, देखो सबसे पहले तो हम किसी डे के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद में उस डे के आफ्टरनून को स्पेसिफाई करेंगे, फिर उस आफ्टरनून सन के बारे में बात करेंगे। ऐसा ही तो करेंगे ना, पहले हम बिल्कुल जनरल बात करेंगे, फिर उसको थोड़ा और स्पेसिफिक करेंगे, फिर बिल्कुल स्पेसिफिक करेंगे, सिंपल है। तो यहाँ क्या था कि सबसे पहले इसको इंपॉर्टेंट डे के बारे में बात की सी में, फिर उस इंपॉर्टेंट डे के दिन क्या बताया, आफ्टरनून। सी के बाद क्या आ गया, ए, और फिर डी में क्या आ गया, the afternoon sun penetrated, ये पूरी बात आ गई, और लास्ट में बचा अकेला बी। तो ऑप्शन क्या था, सी ए डी बी, ये आंसर था, ठीक है। अब इसको पूरा भी देख लिया, इंपॉर्टेंट डे के बारे में बात कर रहा है, जब अपने टीचर से मिला, टीचर का नाम दिया, मेरे पास है और मैं वंडर से भर गया, और इमेजरेबल कॉन्ट्रास्ट था इन टू लाइफ्स के बीच में। ये डेट बता रहा है, थर्ड ऑफ मार्च की डेट थी जब मैं सात साल का था, ठीक है। फिर ए में क्या आया है कि उस दिन की आफ्टरनून में मैं वहां पोर्च में खड़ा हुआ था, वो अपनी पूरी सिचुएशन बता रहा है। फिर पोर्च में आफ्टरनून में खड़ा हुआ था, फिर आफ्टरनून में जो सन था वो पेनिट्रेट कर रहा था, ये समझा रहा है, और लास्ट में ये क्या हो रहा है क्या नहीं उसके बारे में कंक्लूड कर रहा है, ठीक है। तो सिंपली क्या सीक्वेंस बन गई, सी ए डी पी। इस तरह से सॉल्व करना है, ठीक है। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है नियॉन बुक्स और ये NEON CLASSES, इस पे आपको बहुत सारा अपडेटेड स्टडी मटेरियल मिलता है। jumbled pqrs बुक की भी सैंपल फाइल पे यहाँ अपलोड करा दूंगी, वो आप जरूर देखना, ठीक है। आगे की क्लासेस के अपडेट्स भी मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, यहाँ <clears throat> सी बी डी तीन से स्टार्ट हो रहा है। I was almost drowned a dozen times, now I my whelming is simply the result, more than this, ये दिस आ गया भाई। But as I recall these incidents, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर्स होते हैं किसी भी सेंटेंस को जोड़ने वाले, ठीक है। But as I recall these incidents, यहां इसका मतलब है कि इससे पहले किसी इंसिडेंट की बात हुई है और उसी इंसिडेंट के लिए यहां पर डेमोन्स्ट्रेटिव वो इशारा कर रहा है उन इंसिडेंट्स की तरफ। तो वो इंसिडेंट्स कहाँ है? वो इंसिडेंट्स है ए में।
वो इंसिडेंट्स कहाँ दिए हुए हैं? ए में। I was almost drowned a dozen times, मतलब दर्जन बार मैं डूबते डूबते डूब ही गया मान लो, ऑलमोस्ट डूब गया था। Was nearly boiled alive and just missed being cremated, और मतलब ये मान लो कि मेरा दाह संस्कार क्रिमेशन होते होते बचा है, ठीक है। तो ये इन सारे इंसिडेंट्स के लिए क्या यूज हुआ है यहाँ? These incidents. क्या यूज हुआ है? These incidents. As I recall these incidents to my mind, I feel convinced that my preservation was not altogether accidental. कि मेरा जो प्रिजर्व, जो मैं बच रहा हूँ, ठीक है, अपने आप को बचा पा रहा हूँ, ये कोई एक्सीडेंटल नहीं था, ठीक है। तो यहां से हिंट क्या मिला? ए के बाद में क्या आएगा? डी। ए के बाद में डी तीन ऑप्शन में है। चलो एक ऑप्शन तो कट गया। अब देखते हैं ये दिस कहां से आ रहा है और किसके लिए आया है। यहाँ देखो बी में, now my wellbeing is simply the result of a careful and measured mode of living, and perhaps the most astonishing thing is that three times in my youth I was rendered by uh, by illness a hopeless physical wreck and given up by physician. ये बोलना चाह रहा है कि आज जो मेरी वेलबींग है ना, वो रिजल्ट है कि मैं केयरफुल और मेजर्ड मोड ऑफ लिविंग है, मतलब मेरा जो रहने का तरीका है बहुत ही मैंने सही तरीके से सेट किया हुआ है, हर चीज की प्लान करके कि क्या खाना है, कब कैसे क्या रहना है। और परहैप्स शायद मोस्ट सरप्राइजिंग, एस्टोनिश मतलब surprising, that three times in my youth, तीन बार मेरी यूथ में ऐसी बीमारी, एक होपलेस फिजिकल रैक, मतलब उसको कोई टूट फूट हो गई होगी फिजिकली, और गिवन अप बाय फिजिशियन, और फिजिशियन ने गिव अप कर दिया कि भाई तू ठीक नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी आज वो क्या है, एकदम ठीक है, राइट। तो बी बी को अगर हम माने, इसमें आगे देखिए मोर देन this, ये जो दिस आया है ये इसके लिए आया है। इन सब के अलावा, इतना सब हुआ मेरे साथ, उसके अलावा और भी चीजें हुई है। थ्रू इग्नोरेंस, इग्नोरेंस मतलब जब किसी चीज की समझ ही नहीं हो, नॉलेज ही नहीं हो। जैसे बच्चा होता है, वो उसके लिए आग है, पानी है, कोई भी खतरा है, उसको पता ही नहीं होता है कि क्या चीज है जब वो छोटा बच्चा होता है। तो इग्नोरेंस और light heartedness, I got into all sort of difficulties, difficulties में फंसा, डेंजर्स में और स्क्रैप्स में, उनसे मैंने अपने आप को बाहर निकाला बाय एज बाय एन्चांटमेंट। मतलब एन्चांटमेंट अट्रैक्शन के लिए आता है कि बहुत अट्रैक्टिव है, राइट। एन्चांटमेंट मैजिक स्पेल की बात कर रहे हैं कि मतलब कोई जादू सा ही हुआ था कि मैं इन चीजों से बाहर आ गया कोई, ठीक है। तो यहां देखो बी किससे अटैच हो गया, सी से।
बी सी से जुड़ा हो और ए डी से जुड़ा हो, ऐसा कोई ऑप्शन दिखाई दे रहा है? ये तो नहीं है, ये भी नहीं है। राइट आंसर क्या हो गया? सी। क्लियर। बी से स्टार्ट करेंगे, सी में ये दिस आया है बी के लिए, ए में जो भी इंसिडेंट्स बताए हैं कि डूबते बचा, जलाते हुए बचा, इनके बारे में क्या आया है? These incidents. Clear. Next, ये हमारी बुक्स हैं, जंबल्ड की बुक जो मैंने आपको अभी अभी बताई है, जिसमें बारह सौ चालीस जंबल्ड को बहुत ही डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ करवाया है मैंने और सारे एग्जाम्स को कवर किया है। C G L, C H S L, C P O, C G L mains, C D S और ये बैंक, सभी टाइप के एग्जाम्स को कवर करके इसमें सारे क्वेश्चंस के डिटेल्ड सॉल्यूशंस हैं, आपको जरूर पढ़ने चाहिए। यहाँ नौ सेट है दो हज़ार अठारह से दो हज़ार इक्कीस सी जी एल मेंस। ये वर्ड पावर आप बहुत अच्छे से जानते हैं। क्लोज टेस्ट इसको भी अपडेट कर दिया है, लेटेस्ट इसमें सारे ऐड कर दिए हैं एग्जाम्स। और ये सर राजा सर की मैथ्स की, जिसमें आपको अट्ठाईस सेट दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक सारे सेट्स हैं, ठीक है। बेस्ट सेलिंग बुक्स है, इनकी sample P D F, free P D F आपको नियॉन के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो वहां से जरूर देखें। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्मार्टनेस के साथ करेंगे हो जाएगा। देखो यहां देखो ए में है those trials. अब those trials, इसका मतलब है कि किसी न किसी ट्रायल की बात हुई है पहले, उसी के लिए those trial आएगा, है ना। अब देखो यहाँ ऑप्शन या तो डी से स्टार्ट हो रहा था या ए से स्टार्ट हो रहा था। ए से तो स्टार्ट हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि those trial है, इसका मतलब पहले किसी न किसी ट्रायल की बात हुई है, तो दिमाग ही नहीं लगाना था, सिंपली स्टार्ट किससे होगा? डी से। Ethical questions related to health, healthcare, public health cover topics as diverse as moral issues around reproduction, state obligation in the provision of healthcare services and appropriate measures to control infectious disease. Start किससे हो गया? डी से हो गया, ठीक है। अब यहां पर देखो सी में बोल रहा है recent former efforts to articulate international standards of ethics applicable to health, health care, ये सब बातें करके यहां आ जाओ the new Nuremberg trials of nineteen forty seven आ गया ट्रायल्स। तो यहां से हमें एक हिंट मिली क्या कि यहां जो बात हुई है those trials की, it's related to सी, यानी the principle that emerge from those trials। ये कौन से ट्रायल्स हैं? ये वाले ट्रायल्स जो नाइनटीन फोर्टी सेवन में। तो यहां से हिंट क्या हुई, सी किससे अटैच होगा? ए से। सी ए से, सी ए, एक भी ऑप्शन नहीं है, एक ही ऑप्शन है और वही आपका आंसर है। ये होती है स्मार्टनेस, सेकंड्स में एक्यूरेसी के साथ सॉल्व करना। अपन इसको देखो कितने अच्छे से और कितना इजी वे में आप सॉल्व कर रहे हैं, और यही कॉन्सेप्ट आपको सीखने हैं और एग्जाम में अप्लाई करने हैं, तभी कैसे भी जंबल्ड आए आप नहीं घबराओगे, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ और हिंट है न्यूरमबर्ग कोड, और यहाँ बी में लिखा है कोड्स ऑफ कंडक्ट, यानी ए किससे अटैच हो गया, बी से। स्टार्ट किससे होना है, डी से। तो सीक्वेंस क्या बनी, D C A B. Clear. अब बच्चा वहां एग्जाम में अगर आप इसको हिंदी ट्रांसलेट करने बैठेंगे फिर अरेंज करेंगे, बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा और उसमें भी कोई गारंटी नहीं है सही हो, बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, इतना टाइम नहीं है क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम, यहाँ बहुत कॉम्पिटिशन है एक के बाद एक, राइट। तो उस टाइम में, उस प्रेशर में आपको जल्दी सॉल्व करना है, ठीक है। और किसी भी लैंग्वेज के आपस में सेंटेंसेस के जुड़े होने की हिंट्स होती है, उनको पहचानना है। फिर कैसा भी पैराग्राफ आ जाए आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ देखो सी सेवेंथ, अ टाइगर्स, हाँ टाइगर्स are the largest. यहाँ या तो सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है ए से या हो रहा है सी से। अब यहाँ पर ये this species again again again, अभी देखो हर जगह मैंने these incidents, those trials, this species, this reaction, ये डेमोन्स्ट्रेटिव के बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो यहाँ जंबल्ड में अप्लाई करने हैं आपको, और सारे जंबल्ड को जल्दी जल्दी सॉल्व कर देना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। या तो सी से स्टार्ट हो रहा है या ए से स्टार्ट हो रहा है। तो this species कौन सी स्पीसीज है ये कहाँ बताया है, ये तो सी में नहीं बताया, तो पहले बताएगा फिर आगे this species आएगा, है ना मैम, यही बताया था आपने। तो सी से स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा, ए से। अब देखो tigers are the largest member of the cat family. अब कैट फैमिली में कौन, टाइगर्स भी आते हैं, चीता भी आते हैं, प्यूमा भी आता है, जैगवार भी आएगा, लायन भी आएगा, ठीक है। तो they are found in many parts of Asia, ठीक है। स्टार्ट किया हमने ए से। अब आगे इसमें It is assumed that probably around three thousand tigers live in the wild. तीन हजार टाइगर्स रहते हैं जंगल में। This species, अब यहां से पता चला ना कौन सी, ये कैट फैमिली से जो टाइगर की स्पीसीज की बात हो रही है, तो this species looks spectacular and grand and they are very graceful in their movements. यानी ए के बाद में क्या आएगा, सी, ठीक है। पहले उसने ब्रॉड बताया कैट फैमिली, फिर कैट फैमिली में बहुत सारी बहुत सारे टाइप के एनिमल्स हैं, उनमें से किसकी बात हो रही है, टाइगर की, टाइगर की स्पीसीज की बात हो रही है। तो पहले कैट फैमिली आया, फिर this species आ गया, ठीक है। यहाँ पर ए जो है वो अपने आप में स्टैंड अलोन सेंटेंस हो गया, ठीक है।
ए के बाद में आएगा सी, ए के बाद में सी, एक ही ऑप्शन है। और देखो बी में बोला है दे, दे कौन है? दे प्रोनाउन है, किसके लिए आया है? टाइगर्स के लिए। Tigers mostly live in dark forest and sleep during the day, they come out for hunting pigs and deer by night. ठीक है, मोस्टली कहाँ रहते हैं? डार्क फॉरेस्ट में रहते हैं, दिन में सोते हैं, स्लीप ड्यूरिंग the day, और हंटिंग पिग्स और डियर के लिए वो रात में बाहर आते हैं। बी आया। और डी में ये बोल रहा है it is almost impossible for us to see them. ठीक है, वो बाहर तो आते हैं, बी में बोल रहा है बाहर आते हैं, लेकिन हमारे लिए उनको देखना बहुत ही इम्पॉसिबल हो जाता है क्योंकि जंगल बैकग्राउंड है, राइट। और जो अगर जंगल बैकग्राउंड में अगर वो स्टैंडिंग स्टिल की पोजीशन में है, क्योंकि अगर वो सीधे खड़े हैं, बैकग्राउंड जंगल है और उनकी बॉडी पे जो कोट्स हैं, स्ट्रिप्ड कोट्स हैं, तो उसकी वजह से हम उनको नहीं पहचान पाते हैं, राइट। तो बी के बाद में क्या आएगा? डी। बी में बोला है बाहर आना, डी में बोला है बाहर आ जाएंगे लेकिन फिर भी हम उनको नहीं देख पाते हैं। तो बी डी लिंक हो गया, ए सी लिंक हो गया, राइट आंसर हो गया सी। वीडियो के कॉन्सेप्ट्स में खो गए हैं, लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक शेयर कर देना बच्चे, बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट्स मैं देती हूँ आपको, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है, दोस्तों में शेयर करना है। आपके इसमें कितने सही हो रहे हैं, यहाँ पोज करेंगे, कितने क्वेश्चन सही हैं, कितने गलत हुए, वो कमेंट भी जरूर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, यहाँ वीडियो को पॉज करके खुद से ये क्वेश्चन सॉल्व करना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो यहाँ अप्लाई करने जा रही हूँ वो कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले सिखा दिया है, ठीक है। ये देखो, पॉज करके खुद से सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ ए में आया है these foods, ठीक है, ए में आया है these foods, तो कौन से फूड की बात हो रही है, यानी ए से हम सीक्वेंस को स्टार्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहां पर देखो या तो बी और या डी। डी में बोला है power foods are high in nutrients such as fibre, potassium and minerals. ये क्या है? ये एक स्टैंड अलोन सेंटेंस है। Stand alone sentence, stand alone sentence का मतलब होता है कि एक ऐसा सेंटेंस जो अपने आप में इंडिविजुअल है, जिसमें किसी चीज को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है। जैसे यहाँ पावर फूड को इंट्रोड्यूस कराया गया है कि पावर फूड्स क्या होते हैं। पावर फूड्स क्या है, वो न्यूट्रिएंट्स में हाई हैं, जैसे कि फाइबर, पोटेशियम एंड मिनरल्स, ठीक है। तो स्टार्ट किससे होगा? डी से। अब आप सोचोगे मैम आपने बी से क्यों नहीं स्टार्ट किया, बी से स्टार्ट नहीं किया, उसका रीजन यहाँ देखो आगे बताऊंगी आपको। Can be included और टू इंक्लूड।
ठीक है, ये ये चीज भी आपको समझाऊंगी। कॉमन फैक्टर का कॉन्सेप्ट भी जंबल्ड में अप्लाई होता है, वो भी सीखना बहुत जरूरी है। ठीक है, यहाँ देखो डी से स्टार्ट किया हमने, पावर फूड्स ये है। अब ए में बोल रहा है many fitness trainers encourage their clients to include these foods. बहुत सारे फिटनेस ट्रेनर्स इन अपने क्लाइंट्स को इन फूड्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करने का बोलते हैं टू बिल्ड मसल्स, मसल्स को बिल्ड करने के लिए। यानी डी के बाद में आएगा ए। These foods कौन से फूड्स हैं ये? Power foods. ए में include their clients to include, include की बात किसमें हुई है? ए में। फिर इसी इंक्लूड को आगे बताया जा रहा है बी में, power foods can be included in your everyday diet in a variety of ways. Power foods को इंक्लूड किया जा सकता है अपनी एवरीडे डाइट में बहुत सारे तरीके से, यानी एक इससे अटैच हो गया बी से। अब आपके पास एक ही ऑप्शन बचा है, that is सी। ठीक है, तो सीक्वेंस क्या बन गई? D A B C. Clear है स्टूडेंट्स? तो यहाँ ए और बी में जो मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाना चाह रही हूँ, the concept is कि जब कोई एक वर्ड दो सेंटेंसेस में या दो से ज्यादा सेंटेंस में कॉमन आता है तो जनरली उन सेंटेंसेस को साथ में यूज किया जाता है, साथ में रखा जाता है। तो जैसे यहाँ टू इंक्लूड की बात ए में हुई, फिर आगे इंक्लूड की बात बी में हुई, तो जनरली ऐसे केसेस में ये दोनों सेंटेंस साथ में आएंगे। Clear? Next question number ninth. यहां पर या तो सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है बी से या हो रहा है डी से। ठीक है, डी में साइज बताई हुई है और साइज के साथ में these snakes. देखो सिर्फ एक कॉन्सेप्ट अभी तक मैंने यहाँ डेमोन्स्ट्रेटिव का इंट्रोड्यूस कराया और उसी पे देख लो ये कितने क्वेश्चंस आए हुए हैं। These snakes से क्या पता चला? काट दो, हटा दो, क्या कि डी से स्टार्ट नहीं होगा, पहले उन these snakes की बात कहाँ हुई है उसको बताया जाएगा, फिर उन स्नेक्स के लिए these snakes आएगा। ठीक है, तो यानी these snake से पहले वाला सेंटेंस हमें देखना है और पहले सेंटेंस है बी। एजाइल ऑन, क्योंकि स्टार्ट तो बी से ही हो सकता है। Agile on water but awkward on land, the green anaconda is one of the largest snakes in the world. Green anaconda largest snakes है, स्नेक्स में से एक है, और ये अब इस ग्रीन एनाकोंडा की साइज बताई जा रही है डी में। At twenty-nine feet long and five fifty pounds, these snakes are huge. तो यानी B से स्टार्ट होगा, B के बाद में D आएगा, ऐसा एक ही ऑप्शन है और वो है B। कितना इजी था, है ना। अब यहां देखो, सी बी के बाद डी और हिंट है मोस्ट पीपल अज्यूम, ज्यादातर लोग अज्यूम करते हैं कि एनाकोंडाज are very poisonous, कि वो बहुत ही पॉइजनस है, लेकिन वो एक्चुअली क्या है, नॉन वेनोमस है, वो जहरीले नहीं होते हैं, ठीक है। इंस्टेड, अब इसी को कॉन्ट्राडिक्शन आगे बोल रहे हैं कि इंस्टेड इसकी बजाय वो क्या है, they are constrictors, constrictors है। वो क्या होता है वो भी समझा है कि वो स्क्वीज करते हैं अपने प्रे को to death before swallowing it to swallowing it whole, swallow मतलब निकल जाना, ठीक है। तो सिंपली अब हिंट क्या बनी, इसी के बाद में क्या आएगा, ए। क्लियर है स्टूडेंट्स, मजा आ रहा है? हाँ। Next question number tenth, a helping parents become saviour these fixes, फिर से आ गया ये तो, these fixes, these fixes यानी कि बी से स्टार्ट नहीं होगा। These fixes यानी पहले किन्हीं फिक्सेस की, किन्हीं सॉल्यूशंस की, किसी कोई प्रॉब्लम को फिक्स करने की बात हुई है और फिर उसी के लिए आगे these fixes आया है, यानी these fixes से स्टार्ट नहीं होगा। स्टार्ट अब एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, सी से। स्टार्ट किससे होगा, सी से, ठीक है। The most proposed government solution for child care involves building on top of this flawed system is offering more value vouchers to purchase private child care. ठीक है, सेंटेंस बोलना चाह रहा है कि मोस्ट प्रपोज गवर्नमेंट सॉल्यूशन किसके लिए, चाइल्ड केयर के लिए जो है वो क्या है कि वो जो जो सिस्टम ऑलरेडी फ्लोड है उसी के ऊपर वो क्या ऑफर कर रहे हैं, मतलब उस सिस्टम को सही करने की बजाय वो उसको आगे ऊपर क्या बिल्ड कर रहे हैं कि वाउचर्स दे रहे हैं किसको, to purchase private child care. इसको समझो, इसका मतलब ये है कि जो मोस्ट चाइल्ड केयर है ना, उसको जो सिस्टम में जो कमियां हैं उसको इम्प्रूव करने की बजाय वो चाइल्ड केयर लोग पेरेंट्स अफोर्ड कर पाए उसके लिए उनको वाउचर्स दे रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई डिस्काउंट का वाउचर दे दिया, कोई पाँच सौ रुपए की चीज़ है तो सौ रुपए का वाउचर दे दिया, तो वो एक्चुअल में वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है, राइट right? Problem का सॉल्यूशन नहीं है, वो उससे ऊपर बिल्ड कर रहे हैं, मतलब building on the top of flawed system है, उसके ऊपर ऊपर से उसको कि ठीक है चलो इनको अफोर्डेबल बना दो। तो स्टार्ट किससे होगा, सी से। अब देखो आगे, helping parents become savvier at picking care options and tossing retention bonuses to caregivers are others. पहला तो क्या किया कि वाउचर्स दे दिए to purchase private child care. पहला सॉल्यूशन क्या किया, वाउचर्स दे दिए कि भाई परचेज कर लो चाइल्ड केयर, ठीक है। दूसरे आगे सॉल्यूशंस क्या किए कि पेरेंट्स को हेल्प की गई कि वो नॉलेज की अब ये पिक कर लो, ये ऑप्शंस आपको पिक कर सकते हो, और जो बोनसेस हैं, जो केयर गिवर्स हैं उनके बोनसेस को रिटेन किया गया। तो ये ऑप्शंस भी, ये अदर्स, ये अदर्स क्या है, ये दूसरे सॉल्यूशंस हैं, एक ये सॉल्यूशन एक दूसरा सॉल्यूशन। तो सी के बाद में क्या आ गया, ए।
अब ये जो बी में आया these fixes, ये इन्हीं की बात कर रहा है कि ये जो सॉल्यूशंस आप कर रहे हो कि पहले वाउचर्स दे दिए, फिर उनको सॉल्यूशन की केयर गिवर्स को बोनसेस, उनको रिटेंशन दे दिया, ये सारे जो सॉल्यूशंस है these fixes importantly can make a child more affordable for parents and offer life rafts to center hemorrhaging workers. ये बोलना चाह रहा है कि भाई ये जो चीजें कर रहे हो ना, ये अफोर्डेबल हो जाएगा, इससे जो पेरेंट्स है वो अफोर्डेबल, उनको अफोर्डेबल होगा चाइल्ड केयर, और लाइफ राफ्ट्स मतलब जीवन दान मिल जाएगा हिमोरेज वर्कर्स को। ये बात ठीक है, यानी ए के बाद में क्या आया बी, बट अब इसी के आगे कॉन्ट्राडिक्शन के लिए डी में यूज हुआ है but, but they do little, लेकिन वो ना के बराबर कर रहे हैं। किसके लिए? Address the structural needs. Structural needs मतलब वो अफोर्डेबल पे वर्क कर रहे हैं, लेकिन जो स्ट्रक्चरल नीड्स है उस पे वर्क नहीं कर रहे हैं। कैसे? जो स्ट्रक्चरल नीड्स क्या है? Improve quality for kids, quality improve होनी चाहिए किड्स के लिए, बेटर वेजेस होना चाहिए, वर्किंग कंडीशन वर्कर्स के लिए इंप्रूव होनी चाहिए, और more choices in the low income neighbourhood, ज्यादा चॉइसेस होने चाहिए लो इनकम नेबरहुड्स। तो उन पे जो स्ट्रक्चरल नीड्स है उन पे वर्क नहीं कर रहे हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ए बी डी। इसमें आपको क्या करना था, बी को हटाना था, बी में these fixes है, सी से स्टार्ट करना था, सी में जो एक ऑप्शन सॉल्यूशन दिया, फिर ए में सॉल्यूशंस दिए, उन्हीं के लिए बी में these fixes आया। तो यहां से हिंट मिल गई थी कि सी ए बी अटैच है और लास्ट में क्या आ जाएगा, D. Next question number eleventh, यहां पर देखो या तो डी से स्टार्ट है या सी से स्टार्ट है। तो बच्चे एक चीज हमेशा ध्यान रखना, सी में आया है पोली और डी में आया है सारा पोली। तो किसी भी पैराग्राफ में एक जो कॉमन एक पैटर्न क्या होता है कि हम पहले किसी भी इंसान को या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को या किसी भी नाउन को हम पहले उसका फुल फॉर्म बताते हैं, ठीक है। फिर जब हम आगे उसके बारे में बात करते हैं तो हम शॉर्ट नेम यूज करते हैं, फिर और हम उसके लिए प्रोनाउन यूज करते हैं, ठीक है। पर जब हम स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम सबसे पहले उसके फुल नेम को इंट्रोड्यूस कराएंगे। तो यहाँ सी में पोली दिया है सिंपली और डी में शारा पोली दिया है, तो इससे पता चल रहा है कि सी से स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा, डी से होगा, ठीक है। Women Talking adapted by the writer director Sarah Polley from Miriam Toews two thousand eighteen novel is Vibrant Cinema. किसी नॉवल से सारा पॉली ने कोई कुछ चीज, कोई कॉन्सेप्ट वहां से लिया है और कोई मूवी बनाई है I suppose, वो क्या है, एक वाइब्रेंट सिनेमा है, is vibrant cinema.
अब देखो, Polly lends the central conversation a visual gravitas normally reserved for epics, जो रिजर्व रहते हैं नॉर्मली एपिक्स के लिए, पोली ने उनको किसी पर्टिकुलर चीज को, किस चीज को, सेंट्रल कन्वर्सेशन को बताया, ठीक है, समझाया है, दिखाया है। तो डी के बाद में क्या आया, सी। डी में आया सारा पोली, सी में आया पोली, और डी के बाद में सी एक ही ऑप्शन में, ये आंसर हो गया। अब देखो, अब आप सोचोगे मैम डी के बाद सी ही क्यों आएगा, यहाँ ए भी लिंक है बच्चे। कैसे? She showed the movie on the widest canvas, जो मोटे थिक मटेरियल के पेंटिंग के जो कपड़े होते हैं, क्लोथ, उसके लिए यूज होता है canvas, possible using the same kind of equipment that capture Star Wars landscape and applied a muted colour. यहां से देखो, ए में बोला है म्यूटेड कलर और बी में आया है अ फैडेड पोस्ट कार्ड, ठीक है। म्यूटेड कलर अपने आप में क्या हो गया, जो कलर नहीं है, जो फैडेड है, तो म्यूटेड कलर और फैडेड पोस्ट कार्ड ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हो गए, एक इससे अटैच हो गया बी से, तो सीक्वेंस क्या बनी, D C A B. Clear? अब कुछ बच्चों को यहाँ डाउट आया था कि मैम ए बी लिंक हो गया, ठीक है, डी से स्टार्ट होगा ये भी ठीक है, पर सी ए डी के बाद ही क्यों आया, ठीक है। इसका एक और रीजन बताती हूँ बच्चे। पैराग्राफ को लिखते समय बहुत सारी चीज राइटर ध्यान में रखता है। जैसे उसने यहाँ पर प्रेजेंट की बात की, ठीक है, फिर उसने सी में प्रेजेंट की बात की, ठीक है, फिर वो पास्ट में गया और फिर पास्ट में गया। तो ये एक पैराग्राफ को लिखने की ब्यूटी होती है, तरीका होता है कि पहले वो प्रेजेंट की बात कर रहा है, फिर पास्ट या फिर फ्यूचर, या पहले फ्यूचर की बात कर रहा है फिर पास्ट में आया फिर प्रेजेंट में जा रहा है। तो इस तरह का पैरेलल कंस्ट्रक्शन भी समटाइम्स हमें ध्यान रखना होता है और ये मैंने बुक में बहुत अच्छे से समझाया भी है, ठीक है। तो अगर आपको कॉन्सेप्ट्स देखने हैं तो आपको बुक के आप सिर्फ प्रेफेस प्रेफेस भी पढ़ लोगे, वहां से ही आपका बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। और ज्यादा आपको प्रैक्टिस चाहिए तो twelve forty with detail solution है, आप उसको पढ़ोगे फिर तो कहीं दिक्कत नहीं आनी है, कहीं भी, ये मेरी गारंटी है। कैसा भी जंबल दे दे आपको, आप नहीं अटकोगे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। ये तो क्वाइट इजी था। यहाँ देखो, इसमें we reach there, या तो ए से स्टार्ट हो रहा है या सी से स्टार्ट हो रहा है। तो we reach there, there कौन है वो बताया ही नहीं गया है, तो पहले तो ये बताना पड़ेगा कहाँ, देयर कहाँ, ठीक है। तो yesterday my friend and I went on a short picnic to an amusement park, ठीक है। यहाँ इस पार्क को, एन अम्यूजमेंट पार्क जो नाउन है इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया है, तो ये एक स्टैंड अलोन सेंटेंस है जहां से पैराग्राफ स्टार्ट होगा, तो सीक्वेंस स्टार्ट होगी किससे, सी से।
क्लियर। अब ये बोल रहा है we reach there, अब हम वहां कब कितने बजे पहुंचे, at about ten A M, यानी देयर किसके लिए आया है, इस पार्क के लिए आया है। देयर किसके लिए आता है, एडवर्ब प्लेस के लिए। प्लेस कौन है, अम्यूजमेंट पार्क, ठीक है। अब ये रीच की बात हो गई। फिर कॉमन फैक्टर देखो, even though we had reached on time there was a serpentine, serpentine मतलब सर्पिलाकार, queue for the tickets, it I took the entrance gate, यानी ए के बाद में आया डी। हाँ, यहाँ पर मैं एक कॉन्सेप्ट बच्चों से पूछना चाहती हूँ, मैंने मेरी बुक्स में वीडियोस में पहले बताया भी है, what is the difference between even though and even if. Even though and even if में क्या डिफरेंस है, जो बच्चे यहाँ तक जिसने वीडियो देखी है वो जरूर बताएंगे, और बच्चे वीडियो को लास्ट तक देखना है तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। तो रीच की बात हो गई डी में। फिर बोल रहा है the first ride जो थी वो फ्यूरी व्हील थी, और वो बहुत ही हम चिल्ला रहे थे, चीख रहे थे, राइट आंसर बन गया C A D B A. Next question number thirteen, या तो स्टार्ट हो रहा आर क्यू एस पी, चारों से स्टार्ट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, यहां पर बोल रहा है the prices of cooking gas, pulses, vegetables have registered a sharp rise. In recent years, the prices of essential commodities have gone up sharply. Right, very good. अब आया मजा। देखो यहाँ पर क्यू में बोला है एसेंशियल कमोडिटीज, राइट, क्यू में, और वो एसेंशियल कमोडिटीज है क्या? वो है कुकिंग गैस, पल्सेस, वेजिटेबल्स, ये सारी एसेंशियल कमोडिटीज है। तो क्यू के बाद में क्या आएगा? पी। क्यू के बाद में पी, यहां पर भी नहीं है, यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं है, एक ही ऑप्शन में क्यू के बाद पी था, ठीक है। और देखो, living has become quite a costly affair these days. Living बहुत ही कॉस्टली अफेयर हो गया है, ठीक है। तो ये कॉस्टली अफेयर किसके लिए? यहां से एस के बाद में the low income groups and the salaried class are the worst sufferers. Worst sufferer कौन है? सैलरीड क्लास और लो इनकम ग्रुप। क्यों है ये सफरर? क्योंकि लिविंग का जो कॉस्ट है वो बढ़ गई है। तो एस के बाद में आएगा आर, आर की और हिंट क्या है, क्यू के बाद में पी, तो सीक्वेंस बनेगी S R Q P. Next question number fourteen, ये पैटर्न सीडीएस में भी बहुत कॉमन है, एस वन और एस सिक्स देने वाला। यहां पर ये बहुत ही अच्छा सा हिंट था, जिस हिंट से ये पूरा सेट जो <coughs> जंबल्ड का है वो सॉल्व हो रहा था। सिंपल, आप सभी जानते हैं, not only but also.
सेंटेंस में पहले not only आता है फिर बट ऑल्सो आता है। तो we have not only a crusader against the caste system but also an elder statesman and national leader. यानी बी किससे अटैच होगा? ए से। बी ए लिंक है, बी ए नियॉन लिंक है, बी ए नियॉन लिंक कहाँ है? सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, वही आपका आंसर है। दूसरा पैरेलल कंस्ट्रक्शन से देखो, नेशनल लीडर वैलिएंट फाइटर, ये भी पैरेलल कंस्ट्रक्शन हो गया, यानी ए के बाद में बी ए और ए के बाद में क्या आएगा? सी। क्लियर? और एक ही ऑप्शन बचा डी, तो सीक्वेंस क्या हो गई? बी ए सी डी, बिल्कुल simple. Next question number fifteen, they stand. अब यहाँ ए बी सी से नहीं दे रहा, बाकी सारों से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। They stand, दे है प्रोनाउन, तो जनरली प्रोनाउन से स्टार्ट नहीं करते हैं, नाउन ढूंढेंगे तो ए से स्टार्ट नहीं कर सकते, एडिशनली से तो दे ही नहीं रखा, स्टार्ट किया। अब आया B, India is a country where people are full of immense prolixity and exemplary storytelling. ठीक है, ये सेंटेंस और D Mahabharata and Ramayana are two great examples. यहां तक अगर आप इन दोनों सेंटेंस को पढ़ लेते हो तो आपको पता चल जाएगा कि डी में एग्जाम्पल दिया है जो पहले कुछ बात बताई है उसका, यानी डी से स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है, ए से स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा? बी से। बी एक स्टैंड अलोन सेंटेंस है जो अपने आप में इंडिविजुअल है। इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसमें बहुत सारा इमेंस, मतलब जिसको मेजर ही नहीं किया जा सके उतने वर्ड्स हैं, प्रोलिक्सिटी है और एग्जाम्पल स्टोरी टेलिंग। ठीक है, स्टार्ट किससे हुआ? बी से। बी के बाद में ए है या बी के बाद में डी? यहां देखो बी के बाद में ए लेते हैं तो दे आया है, जबकि दे प्रोनाउन किसके लिए आया है ये अभी तक क्लियर हुआ ही नहीं है, तो बी के बाद में ए तो नहीं आ सकता। ठीक है, अब आता है Mahabharata and Ramayana are two great examples. ये ग्रेट एग्जाम्पल्स किसके हैं? इनके। ठीक है, तो of colossal works that unquestionably enjoy the virtue of being peak sources for the cultural ethos of the country. यानी बी के बाद में आ गया डी। महाभारता एंड रामायणा ये दो है, तो ये क्या बन गए? प्लूरल। क्या बने स्टूडेंट? प्लूरल। तो अब ये जो दे यूज हुआ है, they stand undefeated, मतलब not defeated in the kingdom realm of Shakespeare and Homer. Shakespeare और होमर के टाइम में भी अनडिफिटेड स्टैंड करते रहे। ये दे कौन है? महाभारता और रामायण। तो ए डी के बाद में क्या आएगा? ए, और लास्ट में क्या बच गया? सी। अब यहां पर सी में गीता को भी समझा दिया है, एडिशनली बोला है, यानी और आगे बात कर रहे हैं। तो सिंपली आंसर क्या हो गया? D B D A C. Next question number sixteen, ए सी डी तीनों से स्टार्ट किया है। ये it pronoun है, ठीक है, यहाँ पर she pronoun है, ये किसी ना किसी नाउन के लिए आएगा। एवरीथिंग अबाउट हर, ये भी किसी, ये तीनों ही प्रोनाउन है, तीनों प्रोनाउन है। तो जनरली किसी भी पैराग्राफ को नाउन स्टार्ट करता है और वो नाउन जनरली कॉमन या प्रॉपर होता है, ठीक है। तो यहाँ सेंटेंस में टाइटेनिक जो एक जहाज है, जो एक शिप है, उसको इंट्रोड्यूस करवाया गया है, तो सीक्वेंस स्टार्ट होगी सी से। Clear? The Titanic was the Queen Ellery of her day and the pride of the White Star Line. ठीक है। अब देखो, it was the envy and admiration of maritime nations of the world. C के बाद में आ गया बी, ठीक है। In speed, in comfort, in beauty, in equipment, she was a masterpiece. वो मास्टरपीस थी। ए एवरीथिंग अबाउट हर, अब ये एवरीथिंग अबाउट हर क्या बता रहा है? ये जो सारी चीजें बता दी ना यहाँ, स्पीड की, कंफर्ट की, ब्यूटी की, इक्विपमेंट की, सारी चीजें क्या थी? She was masterpiece, और सब कुछ जो उसके बारे में क्या था वो अट्रैक्टिव था और क्या था, फैसिनेटिंग, मतलब आकर्षित करने वाला था। तो लास्ट में क्या आ गया? डी। सीक्वेंस क्या बन गई? C B A D. C में हमने ढूंढा स्टैंड अलोन सेंटेंस, जो सेंटेंस को स्टार्ट कर रहा था सी से, दो ही ऑप्शन बचे, उसके बाद में या तो डी आता या बी आता। एवरीथिंग अबाउट हर, ये वाला जो पार्ट है ये पहले बताएगा तो नहीं ना क्या क्या, तो वो पहले डिस्क्राइब किया हुआ था ए में, तो ए से अटैच हो गया डी, तो सीक्वेंस बनी C B A D. Clear? Next question number seventeen. The temperature of the world has increased resulting in global warming. B, the melting of ice caps. या तो ए से स्टार्ट करो या बी से, ठीक है। अब बी में क्या दिक्कत है? The melting of the ice caps, the जो एक डेफिनेट आर्टिकल है, ठीक है, डेफिनेट आर्टिकल the का यूज हुआ है। It means पहले जब हम किसी नाउन के बारे में बात करते हैं और फिर उस नाउन के बारे में आगे बात करते हैं तो हम the use करते हैं उसको स्पेसिफाइड डेफिनेट के लिए, राइट। तो यहां पर पहले बात हो गई melting the polar ice cap पहले, और फिर बोल रहा है the melting, तो यानी डी किससे अटैच है? बी से अटैच है। डी बी से अटैच है, ऐसा एक ही ऑप्शन है, पहली चीज। और दूसरा बी से स्टार्ट नहीं होगा, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब आगे देखो और हिंट्स बताती हूँ। ये डेफिनेट आर्टिकल का हिंट हो गया, ठीक है। अब ए से स्टार्ट होगा, the temperature of the world has increase resulting in global warming, और ये अपने आप में एक स्टैंड अलोन सेंटेंस भी है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग नाउन को इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है, उसके बारे में बताया जा रहा है कि कि जो टेम्परेचर का बढ़ना, इंक्रीज होना किसमें रिजल्ट हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग। यानी ग्लोबल वार्मिंग क्या है वही बताया जा रहा है। यानी सीक्वेंस स्टार्ट हुआ किससे, ए से। अब ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग यहाँ कॉमन फैक्टर है, ये देखो, The increased amount of carbon emission is considered as the reason behind global warming। यानी ग्लोबल वार्मिंग, फिर उस ग्लोबल वार्मिंग के पीछे का रीजन बताया सी में, ठीक है। अब बोल रहा है यहाँ इंक्रीज होने की बात हुई है, यहाँ भी इंक्रीज की बात हुई है, और फिर यहाँ भी इंक्रीज। यहाँ the increase in the global temperature is melting the polar ice cap, और फिर बोल रहा है the melting of the ice cap will increase the sea level. तो सीक्वेंस क्या बन गई, डी के बाद में बी। सीक्वेंस क्या हुई, A C D B. Clear है students? Next question number eighteen. अब यहां पर देखो ऑप्शंस जो है या तो बी से स्टार्ट हो रहा है या सी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो यानी फर्स्ट जो सेंटेंस है वो तो या बी रहेगा या सी रहेगा। इसको चेक कर लेते हैं बी है या सी। देखो सी में है four young black South Africans like myself it was. ये इट जो प्रोनाउन यहाँ यूज हुआ है वो किसी न किसी नाउन के लिए यूज हुआ है और वो नाउन को यहाँ इस सेंटेंस में नहीं बताया गया है। It was Oxford and Cambridge, Harvard and Yale all round rolled into one. ये किसकी बात कर रहा है? ये बात कर रहा है स्टूडेंट यहाँ पर फोर्ट हेयर की। यानी स्टार्ट सी से नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा, बी से होगा, क्योंकि दो ही ऑप्शन है, या तो बी से स्टार्ट हो सकता है या सी से। बी में देखो, until nineteen sixty the University College of Fort Hare in the municipality of Alice about twenty miles due east from Hearetown was the only residential centre of highly higher education for blacks in South Africa. यानी किसकी बात कर रहा है, यूनिवर्सिटी कॉलेज की बात कर रहा है, जो फोर्ट हेयर जो क्या है एक हायर एजुकेशन का एक अकेला सेंटर है। यानी सीक्वेंस किससे स्टार्ट हुई, बी से। फिर बोल रहा है Fort Hare was more than that, मतलब इतना ही नहीं इससे भी ज्यादा है फोर्ट हेयर। तो ये फोर्ट हेयर कौन, जो जिसके बारे में हमने बी में बात की है उसी के बारे में आगे कौन बता रहा है, ए। फोर्ट हेयर इससे भी ज्यादा है, it was a beacon for African scholars from all over southern, central and eastern Africa. ठीक है, तो यहाँ ऑल ओवर सदर्न की बात हुई है ए में, और फिर यहाँ सी में बोल रहा है four young black South Africans. ठीक है, तो यहां से हमें हिंट मिली क्या, ए के बाद में क्या आएगा, सी। पहली चीज बी के बाद में ए एक ही ऑप्शन में है इसमें, और उसके बाद सी आ रहा है, लास्ट में आ जाएगा डी। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए।
Clear? Next next question number nineteen. यहाँ पर सीक्वेंस पी क्यू आर S से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। यहाँ देखो student, Perhaps no definition of democracy is more popular and universally acceptable than what is given by Abraham Lincoln. कि डेमोक्रेसी की जो भी डेफिनेशन दी है उसमें से मोस्ट पॉपुलर और जो जिसको सभी ने एक्सेप्ट किया है वो कौन सी है, जो अब्राहम लिंकन ने दी है। ही डिफाइंस, तो ये ही किसके लिए आया है, अब्राहम के लिए। यानी यहां से क्या हुआ, पी के बाद में क्यू, पी में बात की डेफिनेशन की, क्यू में उस डेफिनेशन को समझाया है कि क्या डेफिनेशन है। He defines democracy as a government of the people, by the people and for the people. यानी पी के बाद में क्या आएगा, क्यू। पी के बाद में क्यू एक ही ऑप्शन में है और वही आपका आंसर, ठीक है। इस तरह से सॉल्व करना था। पी में डेमोक्रेसी की बात हुई है, डेफिनेशन की, क्यू में उसकी डेफिनेशन को बताया है, आर में कि democracy most representative form of government है और to bind the people and take the nation ahead as on the path of progress, democracy is the most suitable form of the government for India, ठीक है। नेक्स्ट, ये तो बहुत इजी था, जिसके भी पेपर में आया होगा वो बहुत खुश हो गया होगा, फ्री के मार्क्स मिल गए होंगे। यहाँ देखो आप, ये बिल्कुल सिंपल है, एक्सीडेंट होता है, then उसके बाद में किसी को हॉस्पिटल ले जाया गया, ठीक है, बेड पे केयरफुली, उसके बाद में डॉक्टर आई, नर्स आए, बहुत ही सिंपल सा है। देखो यहाँ then नहीं, then से स्टार्ट नहीं होगा, ए से स्टार्ट नहीं होगा, ठीक है। The two man carried him, him किसको, तो डी से भी स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट किससे होगा, बी से। अब देखो, after the terrible accident a car took Raman to the hospital. Terrible accident के बाद एक कार रमन को हॉस्पिटल ले गई और फिर दो मैन कैरिड करते उसको बेड पे केयरफुली लेकर गए, then nurse और डॉक्टर आए। सिंपली क्या बन गया, B C D A. Next, ये साइज में बड़ा दिख रहा है बट बहुत ही इजी है। देखो पैसेज में भी ऐसा होता है कि कई बार पैसेज बहुत बड़े साइज के दिखते हैं और फिर बच्चे घबरा जाते हैं कैसे पढ़ो। आप अगर थोड़ा सा जित थोड़ा सा माइंड को ओपन करके पॉजिटिवली उसको अटेम्प्ट करेंगे अपने कॉन्सेप्ट के साथ तो आप कर देंगे, ठीक है। ये देखो यहाँ बी सी डी ए चारों से ही स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ देखो, healthy strong trees act as a carbon sinks, offsetting carbon and reducing the effects of climate change, ठीक है। Trees help to clean the air we breathe. Through their leaves and bark they absorb harmful pollutants and release clean oxygen for us to breathe, ठीक है। अब इसमें बोल रहा है in urban environment trees absorb pollutant gas. अब यहाँ देखो बी और डी समहाउ आपस में कनेक्टेड है, क्यों?
बी में बोला गया है ट्रीज हेल्प करते हैं तो एयर हम जो सांस लेते हैं उसको क्लीन करने में, और उनकी लीव्स और बार्क छाल से वो एब्जॉर्ब करते हैं हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स को, राइट। और इसी को आगे बोला है अर्बन एनवायरनमेंट्स में ट्रीज एब्जॉर्ब करते हैं पॉल्यूटेंट गैसेस जैसे कि nitrogen oxides, ozone, carbon monoxide and sweep up particles like dust and smoke. तो यहां से क्या पता चला, बी किससे अटैच है, डी से अटैच, बी डी से अटैच है, ऐसा एक ही ऑप्शन है। दूसरा, बी को पढ़ने के बाद में ये पता चल रहा है कि अपने आप में स्टैंड अलोन सेंटेंस है जिसमें ट्रीज को इंट्रोड्यूस कराया गया है, उनके फंक्शन को, उन वो हमारी लाइफ पे इनका क्या इम्पैक्ट है, ठीक है। फिर अगर बी के बाद में डी देखें, then increasing level of carbon, यहाँ पर कार्बन की बात हुई है, फिर carbon dioxide cause deforestation and fossil fuel combustion, ये आ जाएगा, और लास्ट में हेल्दी स्ट्रॉन्ग ट्री हो जाएगा। तो बी डी लिंक से सिंपली आंसर हो रहा है बी डी सी ए। ये वाला जो एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब वाला कॉन्सेप्ट है, ये मैंने आपको पहले भी कराया है, बताया भी है, कॉमन फैक्टर है ये कि जब किसी दो सेंटेंस में एक वर्ड कॉमन आता है तो उन दोनों सेंटेंस को जनरली साथ में यूज किया जाता है। Next question number twenty two, ये भी बहुत इजी था क्वेश्चन। इसमें देखो रोड एक्सीडेंट बहुत कॉमन हो गए इंडिया में, रोड्स कंडीशंस जो रोड की इंडिया बहुत पैथेटिक है, इंक्रीजिंग नंबर ऑफ व्हीकल्स है उनकी वजह से बहुत कम रोड्स पे स्पेस बचता है, रोड्स बहुत नैरो है, कंजस्टेड हो जाता है मोस्ट ऑफ the time. तो यहाँ इन चारों में से जो स्टैंड अलोन सेंटेंस है वो है बी। इसमें रोड्स की नहीं, रोड एक्सीडेंट नहीं, यहाँ बात हो रही है इंडिया में, इंडिया में रोड की का क्या कंडीशन है। बाकी दूसरे कंट्रीज में हो सकता है बहुत अच्छी हो, बहुत बेकार भी हो, लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, इंडिया की। तो condition of roads in India is pathetic, start करेंगे बी से, ठीक है। अब यहाँ क्या बोल रहा है कि increasing number of vehicles leave little space on roads, ठीक है, roads are narrow and remain congested. सबसे पहले चीज बोलेगा कि रोड्स नैरो है, नैरो है, ऑलरेडी नैरो है, और उस पे अगर व्हीकल्स बढ़ेंगे तो अपने आप ही क्या होगा, स्पेस नहीं बचेगा, ठीक है। तो पहले हमें ये बताना पड़ेगा कि रोड्स नैरो है और remain congested most of the time, और नैरो होने की वजह से अब जब व्हीकल्स बढ़ते हैं उन नैरो रोड्स पे तो स्पेस बिल्कुल नहीं बचता। डी के बाद में आया सी, और इस road accident have become very common, अब बहुत कॉमन हो गया कहाँ, इंडिया में। तो राइट आंसर हो गया B, B D C A. Next, ये तो किसी के पेपर में आया होगा, उसने खूब ही वहां डांस करने की इच्छा हुई होगी उसकी, यार क्या <laughs> जंबल्ड आया है। देखो I love, ये फिक्स है, ये फिक्स है। I love to go for a walk every morning so that I can keep myself fit and healthy. बहुत ही सिंपल था। I love to go यानी I love to go E for a walk, कब? Every morning so that I can keep myself fit and healthy, D. ठीक है, लास्ट बट not least, ठीक है, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना। बहुत ही अच्छा कंटेंट, अपडेटेड कंटेंट यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं हम। बहुत सारी free books free books free P D Fs भी दी हुई है, तो वो सारा फ्री में मिल रहा है, तो फ्री में आप ले ही लें और जहां भी पढ़ रहे हैं वहां से कंपेयर भी करें। ठीक है, यहाँ देखो ट्वेंटी फोर, यहाँ ए बी सी डी चारों से स्टार्ट किया है, तो अगर आप जो स्टार्टिंग सेंटेंस अगर आप फाइंड कर लेते हैं तो आप इस जंबल्ड को सॉल्व कर देंगे। ठीक है, अब देखो यहाँ, no country has yet achieved the combination of very high human development compounded by a climate emergency, political polarization. The challenge of reaching Agenda twenty thirty was already significant even before the COVID nineteen pandemic hit. और D, today's development changes are dynamic. तो देखो चैलेंजेस, यहां से आप स्टूडेंट एक चीज समझो, डी से तो स्टार्ट नहीं होगा क्योंकि पहले ही आज के डेवलपमेंट चैलेंजेस के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, ए में बोल रहा है कि अभी तक अचीव नहीं हुआ है, बी में बोल रहा है कि कंपाउंडेड इसी चीज से क्लाइमेट इमरजेंसी एंड और ये सारी सिचुएशन बता रहा है। तो जिससे पैराग्राफ स्टार्ट होना चाहिए, जो स्टैंड अलोन है, वो है सी, जिसमें बताया गया है किसके बारे में, जो एजेंडा, जो चैलेंज ऑफ रीचिंग एजेंडा, कोई भी एजेंडा डिसाइड किया होगा और उस एजेंडा का नाम दिया है ट्वेंटी थर्टी, वो उसमें यही है कि पॉवर्टी को कम करना है, इनइक्वलिटीज को रिड्यूस करना है। अभी हमने दो या तीन नंबर क्वेश्चन किया था, वो भी ऐसा ही था ना, तो उन्होंने डिसाइड किया कि दो हज़ार तीस तक ऐसा होना चाहिए। ठीक है, तो वो ऑलरेडी बहुत ही सिग्निफिकेंट था, मतलब उसको अचीव करना ऑलरेडी बहुत मुश्किल था, इंपॉर्टेंट तो था ही, मुश्किल भी था। और अब कोविड आ गया, कोविड नाइनटीन, उसके बाद तो और मुश्किल हो जाएगा कि पॉवर्टी को पॉवर्टी को रिड्यूस करना है, इनइक्वलिटी को रिड्यूस करना है, सबको अच्छे राइट्स है, ये सारी चीजें। तो वो एजेंडा की बात यहाँ इंट्रोड्यूस करवाई गई है सी में। तो सीक्वेंस किससे स्टार्ट होगा? सी से, एक ही ऑप्शन है। दूसरा, अब सी में जो बोला गया है उसको बी में इलेबोरेट किया है कि क्या Compounded by climate emergency, political polarization, challenge multilateralism, continued conflicts and forced displacement, the number of people living in poverty rose in twenty twenty for the first time since nineteen ninety-eight by an estimated, जो ये बढ़ चुके हैं कितने, एक सौ उन्नीस से एक सौ चौबीस मिलियन बढ़ गए पहली बार। Inequalities are growing and the traditional social contract is no longer for many. तो यहाँ पर इसको और समझाया गया कि भी एजेंडा तो ट्वेंटी थर्टी का ये है, ये था, लेकिन अभी ये ये प्रॉब्लम्स भी हो रही है, ठीक है। तो सी के बाद में क्या आया, बी, क्लियर। अब यहाँ टुडे डेवलपमेंट चेंजेस की बात की और फिर यहाँ बताया गया है कि कोई भी कंट्री जो नहीं अचीव कर पाई है बहुत high human development, high human development को अचीव नहीं कर पाई है, तो with the light ecologic footprint, मतलब कि वो नेचुरल जो चीजें हैं, जो प्रकृति है, उसको इकोलॉजी को डिस्टर्ब किए बिना, कम डिस्टर्ब किए, वो हाई ह्यूमन डेवलपमेंट नहीं कर पाई। अगर डेवलपमेंट होगा तो कहीं ना कहीं वो चीजें भी हैम्पर होगी। तो यहाँ से सीक्वेंस क्या बनी, सी बी डी ए, ठीक है। आप सिर्फ इसमें स्टैंड अलोन सेंटेंस भी अगर आप देख लेते तो सीक्वेंस सी से ही स्टार्ट हो रही थी। आप पूरी वीडियो आपने देखी है, जितने भी आंसर आपके सही हैं आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। Thank you.